शादी को यादकार बनाने को लोग क्या क्या करते हैं कोई हवाई चाहज में शादी करता है कोई विदेश चाकर मगर संभल के चंदोशी में एक रोडवेज कर्मी ने अपने बेटे का विवा रास्ट्रिवाद को समर्पित कर दिया CAA और NRC समर्थक रोडवेज कर्मी ने पुत्र के विवा में दूले ने तिरंगे रंग की पगड़ी पहनी तिरंगे फूलों से बनी जैमाला दुलहन को बहनाए शादी में जनसंग ख्या नियंतरण को कानून बनाने का प्लेफेक्स लगाया वेकेंड हॉल को तिरंगे रंग से सजवाया और शहनाई संग शादी में देश भक्ती के गीतों की गंगा वही तो वहीं हुई ना ये वाकई यादगार शादी संभल राश्णवात के रंगों में सराबोर शादी की एजहां की संभल जनपत की व्यापारिक नगरी चंदोसी से सामने आई है जहां रोडवेज कर्मी, अनिल मिश्रा के पुत्र, मोहित मिश्रा के शादी में सब जगा तिरंगा नजर आ रहा था दूले ने तिरंगे पगड़ी पहनी, दूलहन को तिरंगे रंग की फूलों की वरमाला पहनाई, पेकेंड हॉल में तिरंगे रंग से सजाया गया और तो और स्टेज पर जनसंख्या नियंतरण को कानून बनाने की मांग कपले फिक्स लगाया शादी में सहनाई संग देश भक्ती के गीतों की छटा विख्री रही राश्टरवाद के रंग में सराबोर एक अनूखी शादी में राजमंत्री गुलाब देवी ने वरवधू को आशिरवाद दे कर शादी का आनंद और बढ़ा दिया यहां हम आपको एक और खास बात बताते चलें कि रोडवेस कर्मी को यहां वही परिवार है जिसने शादी के काड़ पर CAA और NRC का समर्थन किया था लोगों को शादी का काड़ देते समय CAA और NRC की वास्तविक तर लोगों को बताई थी दरसल संबल समय देश भर में CAA के विरोध के नाम पर उन रोडवेस बसों को जो हमें गंतत्तों तक पहुँचाती हैं तोड़ खोड़ और आजमी की रोडवेस कर्मी को बहुत दुख हुआ था उनने शादी के काड़ पर न सिर्फ CAA NRC का समर्थन किया बलकि लोगों को काड़ देते समय CAA NRC की वास्तविक्ता बताई इस अंजाम को व्यापक समर्थन मिला था रात बर चले बेटे की शादी समारों को रास्तविक्त को समर्थन कर रोडवेस कर्मी इनने शादी को बाके ही यादगार बना दिया है जैसे कि आपकी शादी के काड़ पर NRC और CAA का समर्थन किया गया था और आपके स्टेज पर जो है जन संक्या नियंतर कानून की मांग की गई तो क्या कहेंगे इस वादे में बस यही कहना चाहूंगा मैं अपने देश के लिए कुछ करना चाहता हूं और मेरे मतलब मुझे लगता है कि मुझे अगर जनम बिलाएं अपने राष्ट के लिए कु जिसे कि वो अपने देश की रक्षा करें और काफी हद्द कुछ देश के लिए सबोर्ट करें तो यह मेरा बच्चा है मोहित मिस्रा सौनम है इन दोनों की साधिक आज भी है और यह सयोग है इन बच्चों का या बच्चों का जोधी नसीब है कि आज इतना अच्छा कारी और कि आज सबसे जादा ने सुझी है और व राज्ट ह perfection का राजटीयवावना से जो हमारा दिल और हमारे बच्चों का दिलोstillगों में सबी लोगों के खरभूम्हां समotic होई भी है को काई है अगर हम हम कोह मैं इसी क्द अपने इसंदी जैसे प्रोगरम में लोगों को काड में भी एनर्ची सीए का समर्थन चंपाया था हम जानते हैं उससे किसी को कोई नुक्सान नहीं होने वाला है लेकिन लोगों को गलत फ्यमी पैदा करी ही है आज सबसे में यह है कि हमारे देश में जितना भी विकास होना चाहिए उस विकास में जो बादक है वो हमारी जन सोच के चलती है दो साल बाद एक सो पजाल तरोड हो जांने इस पर भी नियंतरन होना थी है और जनसंग्या नियंतरन का जुआ है कानून का हम बांग करते हैं और हमारा सभी ने बहुत सायोग किया यहां तक हमारी राजमंत्री ने जब हमारी भावनाय देगी और उन्हें यह पता पड़ा के इस कारी कम में है यह गाश्टी भावना से भी वह तो आसी बात देने गुदाई और हमारे बिचारों का और हमारे हर चीज़ का बहुत सब्सक्राइब बिल्कुल बिल्कुल उसमें क्या बात है क्या यह यह हम 26 जन्वरी पे हिंदोस्तान जिन्दबात कर यह तो हम कर सकते हैं कि हमारे बावना है कब बीद दीन्दबात कर सकते हैं यह नहीं है कि के वल लूँ उसके ही युद्धाबना हूँ हूँ यह बहुत अच्छी पहले नवदमपत्ती के लिए यह दमपत्ती से कावी से मर्चन कर रही है और जन सिंख्या नियंतर पर भी बढ़ दे रहे हैं अगर इसी प्रकार्श की जाकती है यही चेतना यही स्कूर्थी है यदि हमारे नवदमपत्तियों में आ जाए जन सिंख्या कि जो ज्यादा बरोत्री हो रहे हैं उसके नियंद्रन लगेगा जो राष्ट के लिए और समाज के हिकमें होगा जादी के कावड़ पर इंट नहीं नहीं चीज है लेकि जगा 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 जो ब्रोद हो रहा है वो ऐसे लोग ब्रोद कर रहे हैं जो जानकर भी की अन्जान बंद लःए जग्कि वो छानते हैं कि यह से किसी को कोई नुकसान नहीं शी एकिसी की नागरिक्ता में बादरे ह्लाब नहीं यह तो नागरिक्ता देने का एक एक पहोट अच्छा प्रविदान है और वह जान भूशकर हमारे देश को तोलने की कोशिश कर रहे लेकिन उनकी ये कोशिश ना काम रही